जय हिंद सभी को। उम्मीद है आप बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। UP Sangam by MD classes के प्लेटफॉर्म पर मैं हूं आपका अभिषेक और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री। अब देखिएगा, बायोलॉजी के क्वेश्चंस करने के बाद हम लोग थोड़ा आगे बढ़ चुके हैं और फिजिक्स और केमिस्ट्री के क्वेश्चंस की तरफ आज मूव करेंगे। तो आइए लेकर चलते हैं। कल की क्लास में भी हमने आपको एसिड के क्वेश्चन और बायोटेक के क्वेश्चन कराए थे। तो सभी दोस्तों का स्वागत है ro aro 2023 की तैयारी करने वाले मेरे सारे साथियों का। तो लेकर चलते हैं पूरे उसी अंदाज में जिस अंदाज में कल की क्लास आपने पढ़ी और जितनी मोहब्बत आपने कल की क्लास में दी, वैसा ही प्यार वैसा ही मोहब्बत आज की क्लास में भी अपेक्षित है। तो सारे मेरे दोस्त एक बार क्लास में जरूर जुड़ेंगे। तो लेकर चले आज के क्लास को, आज के सेशन को। तो चलिए, तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, ठीक है। तो जय हिंद सभी को। चलिए, तो यहां से शुरुआत करते हैं आज के सेशन को। और आज के सेशन में हम लोग कुछ अलग प्यारा और लाजवाब सवालों को देखने वाले हैं। तो सबसे पहले एक सवाल पूछा गया है तरंग से, वेव से, और इस सवाल में पूछा गया है किसी माध्यम में तरंग संचरण की दशा में माध्यम के कणों का अधिकतम विस्थापन है। कोई भी माध्यम हो तो जैसे तरंग क्या होता है, सबसे पहले आपको तरंग के बारे में ख्याल आना चाहिए कि अगर आप तरंग के बारे में पढ़ना चाहें तो क्या पढ़ेंगे आप, वेव के बारे में पढ़ना चाहें तो क्या पढ़ेंगे आप। तो तरंग क्या है, तो तरंग डिस्टरबेंस इन मीडियम, किसी भी माध्यम में विक्षोभ है। आप ऐसे जानते हैं माध्यम के विक्षोभ को ही तरंग कहते हैं। यहां से आपका ये सवाल बना है। तो जब भी कोई तरंग संचरित हो रही है ना, तो एक ओर के अधिकतम विस्थापन को हम क्या कहेंगे, सवाल यहां पर बना है। तो एक ओर का जो अधिकतम विस्थापन आप देख पा रहे हैं यहां से लेकर यहां तक, इस विस्थापन को हम आयाम के नाम से जानते हैं या इसी को हम एम्पलीट्यूड के नाम से जानते हैं, एम्पलीट्यूड के नाम से। तो इसको हम आयाम कहेंगे या एम्पलीट्यूड कहेंगे। पूछा है किसी माध्यम में तरंग संचरण की दशा में माध्यम के कणों का अधिकतम विस्थापन क्या है, तो <clears throat> माध्यम के कणों का अधिकतम विस्थापन जो है आयाम कहलाता है और आयाम के मात्रक मीटर हो सकता है, सेंटीमीटर हो सकता है। बहुत बढ़िया भूपेंद्र जी, अनीता। यहां देखिएगा आवृत्ति क्या होती है, एक सेकंड में कंपन की संख्या होती है, एक सेकंड में हाँ, दोलनों की संख्या होती है। और आवर्त काल क्या होता है? तो आवर्त काल होता है एक दोलन या एक कंपन में लगा समय, एक दोलन या एक कंपन में लगा समय जो है, इसी को हम कहते हैं आवर्त काल। इसी को हम क्या कहते हैं? आवर्त काल। तो एक के साथ दो तीन सवाल सधे। <laughs> यहाँ एक सवाल पूछा हुआ है, आवृत्ति का मात्रक क्या है? जवाब दीजिएगा, आवृत्ति का मात्रक क्या है? फ्रीक्वेंसी आपसे अगर पूछा जाए, आप जानते हैं फ्रीक्वेंसी क्या है, आवृत्ति क्या है? ये ऐसे सवाल हैं जो एकदम निकलेंगे, बिल्कुल निकलेंगे, पर बस एक बार क्लास देखेंगे और दिमाग में बैठ जाएगा। आवृत्ति के बारे में दो तीन बातें आपको ध्यान पे रखनी है। सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल आपके सामने है, तो आवृत्ति का एक मात्रक होता है प्रति सेकंड, और आवृत्ति का दूसरा मात्रक होता है हर्ट्ज, आवृत्ति का तीसरा मात्रक होता है आरपीएस, रोटेशन पर सेकंड, घूर्णन पर सेकंड, ये भी आवृत्ति का मात्रक है, रोटेशन पर सेकंड। ये तीनों आपके पास आवृत्ति के ही मात्रक हैं। तो इस सवाल का पहला जवाब तो आपने बिल्कुल सही दे दिया। ए ऑप्शन जिन्होंने दिया, जैसे दुबे जी ने दिया, राहुल ने दिया, चौधरी साहब, अनीता ने दिया, कृतिका ने दिया, सही जवाब है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि आवृत्ति के बारे में, तो याद रखिएगा, जब तरंग जो होती है ना, तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है, जब तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है, दूसरे माध्यम में प्रवेश करे, तो आवृत्ति समान रहती है, आवृत्ति नहीं बदलती। तो आवृत्ति तरंग की हमेशा एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर समान रहती है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और आवृत्ति होता क्या है, तो आप जानते हैं एक सेकंड में कंपन की संख्या होती है। एक सेकंड में कितना कंपन हुआ है, एक सेकंड में कंपन की संख्या को ही हम आवृत्ति कहते हैं। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। पूछा हुआ है यांत्रिक तरंगों का संचरण माध्यम के किन गुणों का किन गुणों के प्रभाव से होता है। देखिएगा, कभी-कभी आप देखते हैं कि ऐसा सवाल बनता है जो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट होता है, जो आप पढ़ के जाते हैं वैसा सवाल आपको नहीं मिलता, तो आप क्या जवाब देंगे। पूछा है यांत्रिक तरंगों का संचरण माध्यम के किन गुणों के प्रभाव से होता है। Transmission of mechanical wave occurs due to which properties to the medium. तो माध्यम के पास इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी होती है और माध्यम के पास इनर्शिया की प्रॉपर्टी होती है। ये दो ऐसी प्रॉपर्टी है जो किसी भी माध्यम में तरंग के संचरण के लिए आवश्यक कारण बनते हैं। तो आवश्यक कारण, आवश्यक शर्तें क्या होती हैं? यही।
ठीक है, तो यहां पर बनता है आपका ए और बी। चलिए पूछा है दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के मध्य की दूरी को क्या कहते हैं? <coughs> दो उत्तरोत्तर श्रृंग या दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी क्या कहलाती है? जैसे मान लीजिए <coughs> यहां पर आप देख पा रहे एक तरंग ऐसे संचरित हो रही है और यहां गई फिर यहां आई, <coughs> तो दो उत्तरोत्तर श्रृंग यहां से आप यहां तक आए और दो उत्तरोत्तर गर्त यानी यहां से आप फिर यहां तक गए, इसके बीच की दूरी क्या कहलाती है? दो उत्तरोत्तर श्रृंग और दो उत्तरोत्तर गर्त, क्रेस्ट और टर्फ के नाम से जाना जाता है, ठीक ना। इसको क्रेस्ट बोलते हैं यानी श्रृंग बोलते हैं, और जो नीचे है इसको ट्रफ बोलते हैं यानी गर्त बोलते हैं। तो दो श्रृंग और दो गर्त के बीच की दूरी को दुबे जी कह रहे हैं सर जी तरंगदैर्घ्य होगा, कृतिका भी कह रही है तरंगदैर्घ्य होगा, भूपेंद्र बघेल जी का भी कहना है कि सर जी इस सवाल का जवाब क्या है, सी है। तो तरंगदैर्घ्य क्या है? एक कंपन में तय की गई दूरी। तरंगदैर्घ्य क्या है? श्रृंग से श्रृंग की दूरी। तरंगदैर्घ्य क्या है? गर्त से गर्त की दूरी। और ये भी मात्रक इसका भी एंगस्ट्राम मीटर और इसी तरह का मात्रक इसका भी बना बना होता है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, जवाब दीजिएगा। यांत्रिक तरंगे हैं, यांत्रिक तरंगे किसे कहते हैं? तो आप जानते हैं जो तरंगे, जिन तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है उसी को यांत्रिक तरंग कहते हैं। तो यांत्रिक तरंग के लिए हम कहते हैं कि माध्यम, यांत्रिक तरंगों के लिए क्या कहते हैं? संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। तो यांत्रिक तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, जबकि आप जानते हैं विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। तो यहां पर अनुप्रस्थ तरंग और अनुदैर्ध्य तरंग दोनों आपकी यांत्रिक तरंग है। अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों कैसी तरंग है? यांत्रिक तरंग है। ठीक है, चले आगे चले, यहां पे डी आंसर आपका बनेगा। यहां पर पूछा है निम्नलिखित में सही कथन चुनिए। आखिरकार ये सही कथन क्या है? निम्नलिखित में सही कथन चुनिए। अनुप्रस्थ तरंगों के संचारित होने से माध्यम के दाब और घनत्व में परिवर्तन होता है। अनुदैर्ध्य तरंगे ठोस, द्रव और गैस तीनों प्रकार के माध्यम में उत्पन्न हो सकती हैं। अनुप्रस्थ तरंगे श्रृंग तथा गर्त के रूप में और अनुदैर्ध्य तरंगे संपीड़न और विरलन में संचरित होती हैं। <coughs> हाँ, रस्सी और पानी के ऊपर। बहुत बढ़िया।
तो अब पूरी टीम तो लगभग आ चुकी है, कुछ ही लोग रह गए हैं। तो एक बार सेशन को शेयर कीजिए कि सारे के सारे जो दोस्त जो है इस क्लास का, हाँ बहुत सारी चीजें जो होती है बहुत बेहतर जाती हैं। तो आइए, तीन नंबर सही लग रहा है। अच्छा, अनुप्रस्थ तरंगे संचारित होने से माध्यम के दाब और घनत्व में परिवर्तन। अनुदैर्ध्य तरंगे, अनुदैर्ध्य तरंगे ठोस, द्रव और गैस तीनों प्रकार के माध्यम में उत्पन्न हो सकती है। अनुदैर्ध्य का मतलब होता है ध्वनि तरंग, और ध्वनि तरंग तो तीनों माध्यम में चलती है। सॉलिड में इसका वेग सबसे ज्यादा, लिक्विड में इसका वेग उससे थोड़ा कम, और गैस में इसका वेग सबसे कम। तो इसका संचरण की दिशा ऐसी है, सॉलिड फिर लिक्विड फिर गैस। फिर कह रहा है अनुप्रस्थ तरंगों श्रृंग और गर्त के रूप में और अनुदैर्ध्य तरंगे संपीड़न और विरलन के रूप में संचरित होती है। तो यहां पर आपका सी ऑप्शन क्लियर लग रहा है, ऐसी कह रहे हैं डी ऑप्शन क्लियर लग रहा है, क्योंकि ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। तो यहां पर सही जवाब डी ऑप्शन है। अच्छा, अनुप्रस्थ तरंगों के बारे में कहा है, तो अनुप्रस्थ तरंगे जो होती है ना, अनुप्रस्थ तरंगों की खासियत ये होती है कि इनका जो संचरण होता है <coughs> उसके बारे में कहा जाता है कि भैया ये माध्यम के लंबवत जाती है। कैसे जाती है? माध्यम के लंबवत ये गति करती है, माध्यम के लंबवत। तो आप क्या कहेंगे अनुप्रस्थ तरंगों को? ये माध्यम के लंबवत गति करती है हमेशा। तो अनुप्रस्थ तरंगे जो होती है ना, ये माध्यम के, ये तरंगे माध्यम के लंबवत गति करती है, माध्यम के लंबवत। तो ये अनुप्रस्थ तरंगे क्या प्रकाश तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे हैं? बिल्कुल। भूकंप तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे? बिल्कुल। या डोरी युक्त जो डोरियों में तरंगे आती हैं वो भी आपकी कैसी तरंगे होती है? अनुप्रस्थ तरंगे ही होती हैं। मेरे पास ऐसी कोई रस्सी तो नहीं है, फिर भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। देखिएगा, हमारे पास एक रस्सी आपको देखने को मिल रहा है और इस रस्सी में एक तरफ हम इस एक सिरे को फिक्स कर दे रहे हैं और दूसरे सिरे को, ये रस्सी थोड़ा वायर है तो आप जानते हैं मेटेलिक प्रॉपर्टीज में बिहेव हो रही है, फिर भी अगर हम इसको मूव कराएं तो ये जब मूव कराएंगे ना तो आप देखेंगे इसमें कैसा तरंग आएगा, इसमें इसी प्रकार की तरंगे संचरित होंगी। तो ऐसे ही भूकंप की तरंगे भी इसी प्रकार से संचरित होती है और आपकी प्रकाश तरंगों का संचरण भी इसी प्रकार से ही है। तो ये आपका यहां पर ऑप्शन आपका क्या बनेगा मेरे भाई? आल बनेगा, डी बनेगा। बोलो बोलो भाई, क्लियर है कि नहीं? चलिए अगला सवाल देखिएगा। किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग सदैव होती है। किसी भी गैस में उत्पन्न जो ध्वनि तरंग है वो कैसी होती है सदैव? बताइए। तो किसी भी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग कैसी होती है?
हाँ, तो किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग, ध्वनि तरंग के बारे में आपको याद रखना है कि मैंने आपसे कहा कि ध्वनि तरंग जो होती है वो अनुदैर्ध्य होती है, और ये एकदम याद रखिएगा जो लोग हिंदी मीडियम के, ध और ध, और इसी को अंग्रेजी में लॉन्गिट्यूडनल वेव कहते हैं, लॉन्गिट्यूडिनल। ध्वनि तरंगों में संपीड़न और विरलन का निर्माण होता है। संपीड़न जहां पे कण पास में रहते हैं संपीड़न, और विरलन जहां पर कण दूर रहते हैं, संपीड़न और विरलन का निर्माण होता है ध्वनि तरंगों में। ध्वनि तरंगे के बारे में अगर हम कहें तो सबसे तेज कहाँ चलती है? सॉलिड में, फिर कहाँ चलती है? लिक्विड में, और फिर कहाँ चलती है? गैस में। तो ध्वनि तरंगे सबसे तेज चलती है सॉलिड में, फिर लिक्विड में, फिर गैस में। यानी ये माध्यम की दिशा में ध्वनि तरंग जो होती है इसमें कण की गति, जो कण की गति होती है तरंग संचरण के दिशा में होती है, तरंग संचरण के दिशा में होती है। तो यहां पे ध्यान देने वाली बात है। तो यहां पर पूछा है किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग सदैव कैसी होती है? अनुदैर्ध्य होती है। <coughs> हाँ बिल्कुल। चलिए बहुत बढ़िया भैया, साहित्य पाठक जी भी आ चुके हैं, बहुत होनहार बालक है। बहुत सारे इसमें बच्चे जो हैं बहुत बेहतर करने वाले हैं, ठीक ना। और जैसे होता है ना कि ये अपना सर्वस्व देते हैं, और जब इंसान सब कुछ झोंक देता है ना मेहनत के लिए, कुछ, कुछ भी पाने के लिए, तो कहते हैं ना कि जब गहरे पानी पैठ, वही बात है कि जब बहुत गहरे पानी में उतर ही जाते हैं तो कुछ ना कुछ मोती तो आप निकाल ही लेंगे। तो ध्वनि तरंगे कहाँ संचरण नहीं हो सकती हैं? ध्वनि तरंगे पूछा where can sound wave net not propagate, कौन सा ऐसा माध्यम है जिसमें ध्वनि तरंगे का संचरण नहीं हो सकता? एक बार सेशन को लाइक कीजिएगा। पूनम जी कह रही है कि मुझसे सही नहीं हो पा रहा है। पूनम एक बात जानती हैं, या जो लोग आज की क्लास को पहली बार देख रहे हैं उनसे मैं कह रहा हूं, ये साइंस की क्लास सत्रह नंबर दिलाने के लिए नहीं है, ये साइंस की क्लास आपके भरोसे को बढ़ाने के लिए। आप आर ओ आर की तैयारी कर रहे हैं और आप जानते हैं कि ro aro में सबसे ज्यादा वेटेज, जैसे मान लीजिए कि आपने सोचा कि हिंदी से मैं निकाल लूंगा, मेरा जीके जीएस स्ट्रांग है, हिस्ट्री स्ट्रांग है, पॉलिटी स्ट्रांग है, ज्योग्राफी स्ट्रांग है। मैं एक बात कह रहा हूं, जब आपके लिए साइंस का नंबर आएगा तो क्या वहां पर आप शांत बैठेंगे? क्या आपका कॉन्फिडेंस वहां पे डाउन होगा? क्योंकि जब भी हम मेंस में जाएंगे तो यही विषय एक आकार लेकर एसए का पेपर बनेगा। तो मेरा यह कहने का मतलब है कि आप पास की दृष्टि को ना देखिए, आप दूर दृष्टि रखिए और अपने मंजिल वहां भी बनाइए कि मेंस में भी आपको जाना है। तो अगर बेसिक नहीं जानेंगे तो वहां के क्वेश्चन को तोड़ना कैसे हो पाएगा? तो ध्वनि तरंगे कभी भी निर्वात में संचरित नहीं होती, क्योंकि ये मैकेनिकल वेव है और मैकेनिकल वेव जब भी जनरेट होगी ना तो ये यांत्रिक मैकेनिकल वेव कहां जनरेट होगी? तो मैकेनिकल वेव जनरेट होती है, मैकेनिकल वेव एक यांत्रिक तरंग है, ये मीडियम में जनरेट होती है। ठीक है, चलिए तो आगे चलते हैं। पूछा है निम्न में से कौन सा कथन ध्वनि तरंगों के लिए सत्य है? दस क्वेश्चन तक हम लोग स्लो चलते हैं, उसके बाद से गियर थोड़ा बढ़ाते हैं। तो ये निर्वात में संचरण कर सकती है, एकदम बकवास। संचरण हेतु भौतिक माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, एकदम बकवास, माध्यम चाहिए। और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है, एकदम सही। तो ये मामला सही है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर ध्वनि की चाल इतनी ही होती है, बाकी के आपके कथन जो है गलत है। क्लियर है? तो यहां पर ऑप्शन सी। अब क्वेश्चन की रफ्तार बढ़ेगी, थोड़ा सा स्पीड आप भी बढ़ाइएगा। ध्वनि तरंगे कितने प्रकार की तरंगे, <coughs> ध्वनि तरंगे कितने प्रकार की होती है, जल्दी से देखते हैं। तो ध्वनि तरंगों के लिए आप एक तरंगे कहते हैं कि सर जी श्रव्य तरंग होती है। कौन सी तरंग होती है? श्रव्य तरंग। और एक होती है पराश्रव्य, और एक होती है अपश्रव्य तरंग। अब देखिएगा तीन तरंग हो गई, पराश्रव्य, श्रव्य और अपश्रव्य तरंग। अगर हम बात करें ये कहां से कहां है, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज, और ये कहां है तो 20 हर्ट्ज से कम, और ये कैसा है तो ये 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा, ये इससे ज्यादा। तो ध्वनि तरंगे कितने प्रकार की निकल गई? तीन प्रकार की। आगे चले, <coughs> एकदम तारा रा, बिल्कुल एकदम धुआं उड़ाइएगा। पूछा है 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति वाली ध्वनि तरंग क्या है? <coughs> हाँ जल्दी से, 20 हर्ट्ज से अगर कम बोल रहे हैं तो आप क्या कहेंगे? पराश्रव्य होगी। जल्दी से चुनना है कैसी तरंग होगी। ये भरोसे का नाम है, ये क्लास विश्वास बढ़ाता है खुद पे। और ये सवाल अब देखिए 10 क्लास ने आपको, मैं क्यों कहा कि 10 क्वेश्चन आपको मैं धीमा पढ़ाता हूं, क्योंकि उस 10 क्वेश्चन से आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड होता है और अगले 10 क्वेश्चन से आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। तो आपने सही कहा कि 20 हर्ट्ज से कम, तो 20 हर्ट्ज से कम आपका क्या हो गया? अपश्रव्य तरंग हो गया, यानी आप एकदम सही। और जितने लोग जवाब दिए सबके सबके सही हैं।
जो लोग नहीं दिए <laughs> अब गलती करेंगे ही नहीं तो भैया उसमें सही होने का भी है, क्वेश्चन का जवाब देंगे ही नहीं तो गलती होने का भी, सही और गलत दोनों होने का चांस नहीं है। पूछा है ज्वालामुखी, भूस्खलन और उल्का पिंड से उत्पन्न तरंगे कैसी हैं? ऐसी तरंगे की बात कर रहा है। अब ये भी तरंगों की जो ध्वनि है आपको सुनाई तो नहीं देती है, तो इसके बारे में पूछ रहा है, बताइए ये कैसी तरंग है, जल्दी से बताना इस तरंग के बारे में <laughs> कैसी तरंग है। ए तरंग है, बिल्कुल सही। तो ये आपकी पराश्रव्य तरंग है। बीस हर्ट्ज से <laughs> बीस हजार हर्ट्ज से ज्यादा की फ्रीक्वेंसी होती है, बीस हजार हर्ट्ज से ज्यादा की फ्रीक्वेंसी होती है, से अधिक, ठीक है। तो चलिए ये आपकी पास हो गई। पूछा है श्रव्य तरंगे सोनिक वेव्स। अब देखिएगा जब आप पर्यावरण में या प्रदूषण में मैक शब्द पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा होगा ध्वनि से ही, क्योंकि वहां कहेंगे कि मैक टू मैक थ्री, तो आप कैसे जानेंगे कि भैया कहा जाएगा कि ध्वनि के दोगुने वेग, तो ध्वनि का वेग तो यहां जाने, यहां तो आवृत्ति जानने जा रहे हैं। बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, एकदम कम, ये भी गलत, ये वाला सही। तो चौदहवां का ए ऑप्शन सही सबसे पहले पाठक जी का है। अरे भैया लल्ला, यहाँ तो सुनील सुन, ए, सुनीता तम, हाँ इन्होंने दो तीन दिन ये भी जुड़ी रही, अब तो लग रहा है लगातार आई हैं। भूपेंद्र बघेल जी का जवाब सही है, लगातार देखिएगा अंगद यादव जी लगातार धुआंधार, इन्होंने बहुत सीखा है यहाँ पे, मैंने देखा है <coughs> लोगों को गलतियां करते हुए और बाद में सही जवाब देते हुए। यहां देखिए अब वही सवाल जो मैंने एक जगह एक्सप्लेन किया वही अब आपको कैसे किस रूप में मिल रहा है। यहां पे आपको सिंपल चीजें पूछी, अब यहां पर मैंने एक्सप्लेन किया <coughs> और इसी का यूज आपको यहां मिला, वो सवाल नहीं मिला, नया सवाल मिला, लेकिन आप कैसे जवाब देंगे। पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति क्या होगी, ये कॉन्फिडेंस नहीं दिलाएगा तो क्या दिलाएगा। एक हजार हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज के मध्य क्या होगी पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति, क्या होगी। एक हजार से बीस हजार के बीच होगी तो श्रव्य होगी ना। दुबे जी लगभग ध्यान से जवाब दिए हैं, सही जवाब दिए हैं। कृतिका थोड़ा गलत हो गई आप, थोड़ा ध्यान से देखिए, यहां बीस किलो हर्ट्ज लिखा है। ए भाई, ए भाई, बीस किलो का मतलब बीस हजार हो, और बीस हजार हर्ट्ज से अधिक हो गया ना किलो का मतलब, यानी अब थोड़ा सा जग के रहना है। आप आरओ की तैयारी कर रहे हैं ना, आप समीक्षा अधिकारी बनेंगे। और जो उसको कुर्सी को सुशोभित करने वाले लोगों के पास आईक्यू तो बहुत होगा, हर फैसले में एक अलग नयापन देखने को मिलेगा। पूछा है पराश्रव्य तरंगे, मनुष्य द्वारा सुनी जा सकती है क्या? श्रव्य तरंगे, मनुष्य श्रव्य तरंगों को सुन सकता है, बाकी मैं नहीं कहूंगा। मनुष्य कैसी तरंगे सुनी जा सुन सकता है? श्रव्य तरंगे। भूपेंद्र जी ये कौन सी बात है कि कभी कभी सुनी जा सकती है? कभी कभी क्या मनुष्य के पास तीन कान हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते ना, तो नहीं सुनी जा सकती। एकदम क्लियर बोलिए कि जब मनुष्य के पास तीन कान ही नहीं है तो कैसे सुनेंगे? मनुष्य मन तीन कान जरूरी नहीं है, मतलब हमारे कान ऑडिबल नहीं है उसके लिए। हम 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक सुन सकते हैं। बहुत बढ़िया सुनीता जी, जबरदस्त। चलिए आगे चलते हैं। हाँ चलिए देखिए अनु की पढ़ाई देख ही रहे हैं आप लोग, और आप लोग आइए ध्यान दीजिए। निम्न में से कौन सा कथन पराश्रव्य तरंग के लिए सत्य है? अब पराश्रव्य कथन के लिए सत्य की बात किया है, क्या होगा? इन तरंगों की आवृत्तियां अधिक और तरंग दैर्घ्य कम होती है। तो क्या पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति अधिक होगी, तरंग दैर्घ्य कम होगी? इन तरंगों का उपयोग सोनार प्रणाली में किया जाएगा। बंदर, डॉल्फिन और चमगादड़ आदि इन तरंगों को सुन सकते हैं। इसमें से कितने लोग जवाब दे रहे हैं? क्या कोई डी वाला नहीं है क्या? एक बार डी ऑप्शन भी देखो यार, एक बार डी ऑप्शन भी देखो। हाँ यहां पे क्या करेंगे, सोनार में इस्तेमाल होगा पराश्रव्य ध्वनि का, ये भी है और ये भी है, बिल्कुल यहां पे डी ऑप्शन बनेगा। डॉल्फिन, बंदर, चमगादड़, ये सब इन ध्वनियों को सुन सकते हैं। आपको ये सिखाने के लिए आई है भाई। पूछा है पराश्रव्य तरंगों को सर्वप्रथम किसने, ये छप, ये इसको छोड़िएगा, किसने शुरू किया होगा? हर्ट्ज ने शुरू किया होगा, इसमें कुछ सोचने वाली बात नहीं है, लेकिन मैं आगे चलता हूं। अब ये जवाब दीजिए <laughs> यहां से ये जवाब दीजिएगा, जल्दबाजी हो गया। हाँ नहीं नहीं, सोच के दीजिए, आईक्यू से बहुत सारे सवाल आपके सही हो जाएंगे। पूछा है कीड़ों को क्षति पहुंचाने वाले, क्या पूछा है? कीड़ों को क्षति पहुंचाने वाले तत्वों को, माने <coughs> जो भी कीड़ों तथा क्षति की जो भी कीड़े हैं या क्षति पहुंचाने वाले तत्व हैं उनको घरों से दूर भेजने के लिए क्या हम इंफ्रारेड तरंग छोड़ेंगे? नहीं। क्या हम रेडियो तरंग छोड़ेंगे? नहीं। क्या हम सबसोनिक कि अल्ट्रासोनिक, हम अल्ट्रासोनिक वेव जनरेट करते हैं, अल्ट्रासोनिक वेव जनरेट करते हैं, बिल्कुल। अब अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनोग्राफी में क्या यूज होगा? अल्ट्रासोनोग्राफी में ए, अल्ट्रासोनोग्राफी में थोड़ा जल्दी जवाब दीजिएगा। तो रेडियो तरंग तो रेडियो तरंग तो रेडियो टेलीविजन चलने में शुरू होगा ना। यहाँ पे श्रव्य तरंग तो सुनने के लिए इस्तेमाल होगा। और हाँ तो यहाँ भी बीसवें का भी आपने सही जवाब दिया, चलिएगा, बहुत बढ़िया। तो यही एनर्जी बरकरार रखिएगा आज के सवाल में। अभी <coughs> ध्वनि चैप्टर जैसे आपका तैयार हो गया, अब हम लोग चलेंगे अगले चैप्टर की तरफ। पूछा है ध्वनि का वह लक्षण जिसमें ध्वनि मंद या तीव्र सुनाई पड़ती है। अब देखिएगा, जैसे गूढ़ता से आप दो ध्वनि में अंतर करते हैं, जैसे दो ध्वनि में अंतर, जैसे मान लीजिए कि एक हाँ ओरिजिनल लता मंगेशकर हो, एक डुप्लीकेट लता मंगेशकर हो, तो दोनों के आवाज का जो मीठापन है ना वो अलग होगा, क्वालिटी अलग होगी, क्यू फैक्टर अलग होगा। प्रबलता क्या होती है, आयाम होती है। जैसे मेल जो होते हैं, जो पुरुष है, उनकी आवाज भारी होती है, उनकी आवाज में भारीपन होता है, वो बोलते हैं तो थोड़ी आवाज में भारीपन होता है। अब इसी बात को मैं थोड़ा सा लोकल हल्के शब्दों में कहूं तो हम ये कहेंगे कि जो पुरुषों की आवाज होती है वो थोड़े फटे हुए बांस की तरह होती है। अब देखिए ये, ये मतलब समझे, मतलब इसकी आवाज, ये भी कहने का मतलब भारी भारी आवाज ही है, लेकिन तारत्व जो है, पिच जो है, वो तीव्रता में नापी जाती है, आवृत्ति से नापी जाती है, मतलब कहने का मतलब आवृत्ति। और जो तारत्व है, ये पिच की बात कर रहा हूं, तो पिच जो है मेल में कम होती है और फीमेल में ज्यादा होती है। तो इसको ऐसे समझिएगा कि फीमेल की चाय चाय जो होती है ज्यादा दूर तक जाती है, फीमेल की चाय चाय वही मतलब मतलब तो फीमेल में आव, तीव्रता आवृत्ति जो होती है वो ज्यादा होती है, पिच ज्यादा होती है क्योंकि आवृत्ति उनकी आवाज में ज्यादा है। हाँ, तो पूछा है कि ध्वनि का वह लक्षण जिससे ध्वनि मंद या तीव्र सुनाई देती है, तो इसका सही जवाब तारत्व है। क्या सही जवाब है? तारत्व। तारत्व कम होता है पुरुषों का। देखिए कितना, जो भी मेल देखेंगे आप, कितना एकदम इज्जतदार मेल को कितना बेहतर जवाब दिया है इन लोगों ने। पूछा है चमगादड़ लगभग कितनी आवृत्ति तक सुन सकती है। अब चमगादड़ के बारे में आप जानते हैं, ये परास, <laughs> ये भी अल्ट्रासोनिक वेव जनरेट करती है, परासोनिक कहते हैं अल्ट्रासोनिक वेव, परासोनिक। बताइए क्या होगा, आराम से देख के बताइए क्या होगा। चमगादड़ पचास हजार एक लाख क्या बोलेंगे? चमगादड़ कितनी आवृत्ति तक सुन सकती है? इस सवाल का जवाब सोच के बताइए, क्या सोचोगे? देखिएगा पच्चीस हजार हर्ट्ज, बीस हजार हर्ट्ज नहीं, चमगादड़ अल्ट्रासोनिक है तो उसकी आवाज बहुत ज्यादा होती है। तो चमगादड़ जो होती है ना अल्ट्रासोनिक वेव जनरेट करती है, अल्ट्रासोनिक।
चमगादड़ रात्रिचर है, लगभग एक लाख हर्ट्ज तक की ध्वनि जनरेट कर सकती है। अब ये दो आखिरी सवाल है, इसके बाद से हम लोग पच्चीसवें के बाद से हम लोग आपके अलग चैप्टर पर आएंगे और ये चैप्टर का नाम आप देखेंगे टेम्परेचर यानी तापमान और उष्मा के नाम से है, ठीक है। तो चलिए दो सवाल और बचे हैं आपके साथ, उसके जवाब दीजिएगा, फिर आगे चलेंगे। ध्वनि की तीव्रता किस पर, हाँ ध्वनि की तीव्रता का मात्रक पूछा है, डेसिबल को डीबी से नापते हैं। तो ध्वनि की तीव्रता का मात्रक क्या है? अगर आवृत्ति पूछता तो आप हर्ट्ज बोलते, लेकिन अगर तीव्रता कह रहा है तो तीव्रता का मतलब एकांक एरिया से निकलने वाले, एकांक एरिया से निकलने वाले आपको ध्वनि की बात करेंगे। चलिए ध्वनि का तारतम्य तो हमने क्या कहा था, फीमेल की आवाज, फीमेल की आवाज ज्यादा सुरीली होती है, यानी फीमेल की आवाज की आवृत्ति ज्यादा होती है। तो फीमेल की आवाज की आवृत्ति क्या होती है? <laughs> ज्यादा होती है, और मेल की आवाज में आवृत्ति कम होती है। तो ध्वनि का तारतम्य हमेशा आवृत्ति पर निर्भर करेगा। किस पर निर्भर करेगा? आवृत्ति पर निर्भर करेगा। चलिए <clears throat> तो एक बार ज्यादा एनर्जी के साथ जवाब दीजिएगा। साधारण बातचीत के ध्वनि की तीव्रता कितनी होती है? चलिए भाई जल्दी जवाब दीजिएगा, करके रहेंगे परीक्षा पर वार। बहुत बढ़िया भाई। चलिए यहां पर देखिएगा, यहां पर 20 से 30 डेसिबल, डीपी नहीं है डेसिबल है ये, 50 से 60, 30 से 40, तो हम जो सांस लेते हैं वही 10 है। तो ये जो बातचीत होती है ना वो 30 से 40 होती है, 20 से 30 फुसफुसाहट होती है, बहुत छोटी सी आवाज, ठीक है, बहुत छोटी, बहुत हल्की आवाज होती है। अब यहां से हम लोग लेकर चलते हैं और जवाब देना है आपको एथिल अल्कोहल का हिमांक। देखिएगा पहले यहां से सवाल ना कराते, पहले कुछ हल्के सवाल कराते हैं। साइंस में ए, <coughs> कहाँ का इलेक्ट्रिसिटी के हीट के जो सवाल कराते हैं, थोड़े से आसान सवाल कराते हैं। हीट एंड टेम्परेचर एक चैप्टर आता है, इस चैप्टर के हम सवाल पहले कराते हैं आपको। निम्नलिखित में से कौन सा तापमापी सीबैक पर, प्रभाव पर आधारित है? ठीक है, <coughs> ये भी हम करेंगे, रुक जाओ, इसको भी मैं बाहर करूं, यहां से शुरू करते हैं परम शून्य ताप से। और ये परम शून्य ताप आज जाके ro aro के बुक में देख लेना, प्रीवियस ईयर के पेपर में ये आरओ में आया हुआ सवाल, आरओ में आया हुआ सवाल है, जल्दी से जवाब देना हो, नहीं होगा कोई मायूस मेरे यार। जल्दी बताइएगा, किसी भी तापमान पैमाने पर आरंभिक बिंदु परम शून्य ताप क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। परम शून्य ताप जो होता है ना, ये होता है माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच डिग्री सेंटीग्रेड।
दूसरा, परम शून्य ताप होता है जीरो केल्विन, या वह ताप जिस पर सभी द्रव जम जाते हैं, गलत बात। सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव ताप, किसी भी ताप पैमाने का आरंभिक बिंदु नहीं, सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव ताप, इससे कम तापमान संभव नहीं है, सैद्धांतिक रूप से इससे कम तापमान संभव नहीं है। ये देखिएगा, अभ्यास जो है सुपर सिलेक्शन क्वेश्चन की सीरीज 21 तारीख को आ रही है और ये कब आ रही है? शाम सात बजे से। तो पूरी एनर्जी के साथ तैयार रहिएगा ro aro के लिए कल की क्लास में, ठीक है। पूछा है शरीर का, क्या पूछा है भाई? शरीर का तापक्रम ज्ञात करने के लिए हम किस तापमापी का उपयोग करते हैं? द्रव तापमापी, प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी, स्थिर आयतन गैस तापमापी या ताप युग्म तापमापी। हम किस तापमापी का इस्तेमाल करेंगे? तो डॉक्टरी थर्मामीटर किस श्रेणी में आएगा? तो जो डॉक्टरी थर्मामीटर होता है ना, उस थर्मामीटर में आप पंचानवे डिग्री फारेनहाइट से लेकर 95 डिग्री फारेनहाइट से लेकर 110 डिग्री फारेनहाइट तक का तापमान नाप सकते हैं। और इसमें आप पारा का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि पारा के पास एक समान प्रसार का गुण है, जितना ताप बढ़ाएंगे उतना ही एक बराबर प्रसार होगा। यहां पर आपको लगेगा प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी उच्च ताप के लिए है, उच्च ताप के लिए, स्थिर आयतन ताप गैस तापमापी नहीं, <coughs> ताप युग्म तापमापी भी नहीं। हम लोग द्रव तापमापी, डॉक्टरी तापमापी में पारा जो है ना लिक्विड है, पारा जो है द्रव है, तो हम किसका इस्तेमाल करते हैं? द्रव तापमापी का। ए ऑप्शन है, इसीलिए गलत हो गया कि आपने सोचा नहीं, पारा के बारे में नहीं सोचा। अब पूछा है डॉक्टरी तापमापी में तापक्रम ज्ञात करने के लिए किस पदार्थ का प्रयोग करते हैं। देखिए एकदम लैंग्वेज उसी की है, आपके एग्जाम की लैंग्वेज उठाई गई है। पूछा है डॉक्टरी तापमापी में तापक्रम ज्ञात करने के लिए किस पदार्थ का इस्तेमाल करते हैं, तो आप देखिएगा इस सवाल का जवाब आप बिल्कुल सही दे पाएंगे, पारा। लेकिन अगर हम कहें कम ताप के लिए, तो कम ताप के लिए क्या होगा? हाँ, कम ताप के लिए एल्कोहल का प्रयोग करते हैं। कम ताप के लिए अल्कोहल का प्रयोग करते हैं, क्यों है? क्योंकि यह जमता नहीं है। पारा का गलनांक थोड़ा लो है, माइनस उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड पर पारा जम जाएगा, लेकिन अल्कोहल माइनस उनतालीस पर नहीं जमेगा, वो और नीचे माइनस अस्सी के नीचे जाकर जमेगा। इसीलिए हम अल्कोहल का प्रयोग करते हैं कहां पर? नीचे के तापमान मापने के लिए। तो यहां पर सही जवाब आपका क्या है? पारा है। गैस तापमापी में नाइट्रोजन का प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा। सामान्य स्थिति में जब हमारा सामान्य शरीर का टेम्परेचर होता है तो सामान्य स्थिति में पूछा है कि मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है। सामान्य स्थिति में मानव के शरीर का तापमान क्या जवाब देंगे? अंगद, कृतिका, सुभाष दुबे, राहुल राय, शुभम, एकदम साहित्य पाठक जवाब देना है सुनील मौर्य जी। यहां पर आपको देखना है क्या केल्विन में या सेल्सियस में पानी उबलता है, केल्विन में तो बहुत कम तापमान है, यहां सेल्सियस है, यहां भी सेल्सियस है। सही जवाब फारेनहाइट। फारेनहाइट में डी नहीं भैया, भूपेंद्र बघेल जी, अगर आप डी जवाब दे रहे हैं, 100 डिग्री सेंटीग्रेड का मतलब पानी उबलता है और इतना तापमान अगर हम लोगों का हो जाए तो ब्लड उबलने लगेगा। आप खुद सोच के करिएगा, अंठानवे दशमलव पांच डिग्री फारेनहाइट। बिल्कुल नेहा जायसवाल जी स्वागत है आपका। और एक दिन आ गई तो अब बिल्कुल आपको खुद ही पसंद आएगा क्लास। पूछा है संपूर्ण विकिरण उच्च तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है। अभी हमने आपसे एक सवाल कहा था कि इसको बाद में पढ़ाएंगे। हाँ, एंजाइम भी खत्म हो जाएंगे, डिग्रे मर, एंजाइम मार जाएंगे नहीं, उसको कहते हैं एंजाइम विकृत हो जाएंगे, विकृतीकरण बोला जाता है। तो संपूर्ण विकिरण उच्च तापमापी स्टीफन जूल, तो ये सीबैक प्रभाव पर आधारित होते हैं। सीबैक प्रभाव पर याद करिए, सीबैक प्रभाव आया था तो मैंने कहा था कि बाद में बताऊंगा, ठीक है, तो ये इसी के लिए था। चलिए पूछा है पायरोमीटर का प्रयोग करते हैं। पायरोमीटर का प्रयोग किसके लिए करते हैं? सूर्य का ताप, मानव शरीर का ताप, जल का ताप, गैस का ताप। पायरोमीटर उच्च तापमान के लिए, ठीक है। पायरोमीटर जो होता है किस तापमान के लिए? उच्च तापमान के लिए है। तो मानव शरीर के तापमान के लिए तो डॉक्टरी तापमापी है। जल का ताप, गैस का ताप, पायरोमीटर उच्च तापमान के लिए है, ये बात ध्यान दीजिएगा, ठीक ना। तो यहां पर उच्च तापमान किसका होगा? सूर्य का होगा। तो पायरोमीटर का प्रयोग सूर्य का ताप मतलब ज्यादा तापमान, ठीक है। अब पायरोमीटर जैसे डिवाइस बनाए गए जो आप देख रहे थे कोविड काल में, दूसरे के ऊपर क्या करते थे, विकिरण छोड़ते थे और विकिरण से बुखार नाप लेते थे। होता था ना, हाथ पे ऐसे गोली दबाते, भैया विकिरण गया और टेम्परेचर पता चल जाता था, ठीक है। तो उसके बारे में भी चर्चा होगी। पूछा है फारेनहाइट मापक्रम पर सामान्य वायुमंडलीय दाब पर उबलते हुए जल का तापमान क्या है। अब ये सवाल समझिएगा ध्यान से। <coughs> किस तापमान पर जल उबलता है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी उबलता है। पानी उबलता है किस तापमान पे? 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड 212 डिग्री फारेनहाइट के बराबर है। तो यहां पे सही जवाब 212 डिग्री फारेनहाइट है। तो याद रखिएगा कि भैया 100 डिग्री सेंटीग्रेड 212 डिग्री फारेनहाइट के बराबर और ये 373 केल्विन के बराबर और यही 80 र्यूमर के बराबर होता है। 0 डिग्री सेंटीग्रेड 32 डिग्री फारेनहाइट के बराबर होता है और यही 273 केल्विन के बराबर होता है और यही 0 र्यूमर के बराबर होता है। और ये भी याद रखिएगा, डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फारेनहाइट में एक ऐसा तापमान है जिसको कहते हैं माइनस चालीस डिग्री, जिस पर दोनों समान होते हैं। इस पर दोनों क्या होते हैं? समान होते हैं। तो चलिए भैया आगे चलते हैं। पूछा है गर्मियों में ताप 46 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाने पर भी ऊंट गर्मी से राहत महसूस करते हैं। क्या कह रहा है, गर्मियों में तापमान अगर 46 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाए तो ऊंट गर्मी में भी राहत पैदा <laughs> राहत महसूस करते हैं। क्यों? रेगिस्तानी पौधों की छाया में बैठकर अपने शरीर का तापमान 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाकर या पानी के संचय के कारण। क्या होगा? ये क्लास कब स्टार्ट होती है? अगर इस समय आठ बजकर कितना मिनट हुआ है, पचास मिनट, तो जाहिर सी बात है कि ये क्लास स्टार्ट हुई होगी आठ बजे। तो इसका सही जवाब यहां पर पानी में, आप जानते हैं क्योंकि पानी की विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है, विशिष्ट ऊष्मा ज्यादा होती है, तो जल की विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है, अधिक, इस कारण, ठीक है। चलिए अब यहां पर आपसे पूछा गया गर्म जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है। आप जानते हैं <laughs> कि हाथ की सिकाई करनी है, पैर की सिकाई करनी है, पीठ टूट गया है, मसल्स में दिक्कत है, ठीक है, ये सारी दिक्कत अगर है गर्म जल के थैलों में, तो हम क्या, क्यों खासियत है भैया, क्योंकि जल को जब गर्म करेंगे ना तो विशिष्ट उष्मा ज्यादा है, धीरे से गर्म होगा धीरे से ठंडा होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी। पूछा है जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि ताप जीरो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाए, तो यहां देखिएगा, हमेशा ध्यान दीजिएगा, जल का ना चार डिग्री सेंटीग्रेड पर आयतन न्यूनतम होता है, ये आयतन है, यहां पर आयतन जल का क्या होता है, मिनिमम होता है। तो हाँ, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का आयतन क्या होता है, न्यूनतम होता है। तो अगर कह रहा है कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से अगर आप आ रहे हैं चार डिग्री तीन डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो आयतन क्या होगा, कम होगा। आयतन क्या होगा, कम होगा। लेकिन अगर यही कहता कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नौ डिग्री सेंटीग्रेड पर जा रहे हैं, तो पहले आयतन कम होता, पहले आयतन क्या होता, आयतन कम, और कम होने के बाद आयतन क्या होता, बढ़ता। तो पहले आयतन कम होता है फिर आयतन बढ़ता है, पहले आयतन कम होता है फिर आयतन बढ़ता है, ठीक ना। पूछा है किसी पेड़ के नीचे हम ठंडा महसूस करते हैं जबकि टीन के चादर के नीचे नहीं, क्योंकि पेड़ की हरियाली हमें ठंड का एहसास कराती है। प्रकाश संश्लेषण उष्मा अवशोषित कर लेती है। पूछा है पत्ते जलवाष्प को जल में बदल देते हैं जो उष्मा शोषी अभिक्रिया है। और <coughs> कह रहा है पत्ते जल छोड़ते हैं जो कि वाष्प बनकर कुछ उष्मा को सोख लेता है। ये सवाल तो बड़ी धुआंधार है। पेड़ की हरियाली में हमें ठंडे का एहसास कराती है, क्यों? प्रकाश संश्लेषण के कारण या जो वाष्प जो जो वहां पर वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया हुई वही वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया ने आसपास के जो हीट था, एनर्जी था, उसको वाष्प में कन्वर्ट कर दिया। और ये चालीसवां आज का सवाल जवाब आपका होगा, पूछा है, क्या सवाल पूछा है, उच्च तापों की मापी कैसे की जाती है? उच्च तापमान की मापी हम कैसे करते हैं? तो उच्च तापमान की मापी की बात अगर हम करें तो आप क्या जवाब देंगे? उच्च तापमान की मापी तो प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी से, विकिरण तापमापी से, तो विकिरण तापमापी से सबसे ज्यादा हम उच्च तापमान को मापते हैं। वैसे प्लेटिनम भी उच्च तापमान मापता है, लेकिन सबसे ज्यादा उच्च तापमान प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी मापेगा, पूर्ण विकिरण तापमापी मापे, इसके बाद वो होगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं भाई। किस ताप पर सेल्सियस और फारेनहाइट एक बराबर होता है? सेल्सियस और फारेनहाइट कहा है? तो मैंने आज ही ये लाइन बोली है कि किस तापमान पर सेल्सियस और फारेनहाइट बराबर होता है। भैया अंगद जी जवाब दीजिएगा, राहुल, शुभम, क्या होगा? साहित्य बाबू, हाँ, सुनीता जी, हिमांशी, राहुल, क्या होगा? कृतिका जवाब दे। माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड पर आपका सेंटीग्रेड और फारेनहाइट दोनों क्या होगा, आपस में बराबर होगा। जल का घनत्व किस तापमान पर अधिकतम होता है? तो ध्यान देने वाली बात यही है कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पर आयतन न्यूनतम और घनत्व अधिकतम। आयतन न्यूनतम होता है और घनत्व क्या होता है, अधिकतम होता है। सही जवाब चार डिग्री सेंटीग्रेड होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। एकदम एनर्जी के साथ चलिएगा। आखिरी के आठ सवाल, अल्फा बीटा और गामा में यानी रेखीय प्रसार गुणांक होते हैं, इसको कहते हैं रेखीय प्रसार गुणांक, इसको कहते हैं क्षेत्रफलीय प्रसार गुणांक, आयतन प्रसार गुणांक। एक संबंध है, दो संबंध है, तीन का अनुपात होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। रेखीय प्रसार, क्षेत्रीय प्रसार और आयतन प्रसार गुणांक के बीच का अनुपात जो है एक संबंध है, दो संबंध है, तीन का है। अगला पूछा है, उष्मा की वह मात्रा जो पदार्थ के एकांक द्रव्यमान में तापीय वृद्धि के लिए आवश्यक है। तो उष्मा की वह मात्रा जो एकांक द्रव्यमान में, एकांक द्रव्यमान में क्या कह रहा है, एक डिग्री सेंटीग्रेड के लिए हाँ आवश्यक है एकांक द्रव्यमान में, उसको हम विशिष्ट उष्मा कहते हैं। गुप्त उष्मा क्या होती है? जो जहां पर ताप समान रहे अवस्था बदलती है, ताप समान रहे अवस्था परिवर्तित होती है। ठीक है, चलिएगा आगे। पूछा है किसमें सर्वोच्च विशिष्ट, किसमें सर्वोच्च विशिष्ट उष्मा का मान है? सर्वोच्च विशिष्ट उष्मा का मान है किसमें? सबसे अधिक विशिष्ट उष्मा किसमें होती है? आप क्वेश्चन नंबर 45 का जवाब दें, एकदम एनर्जी के साथ जवाब देंगे। राहुल जी का जवाब बहुत जल्दी आया है, देखते हैं कि सही है कि गलत। सिमरन तिवारी और धुआंधार तेजी से जवाब। शुभम शर्मा जी डी, अंगद यादव डी, अभी तक के सारे जवाब डी पर आए हैं, शरद चंद्रा का भी है, बिल्कुल सुनीता भी डी जवाब दे रही है। इसका मतलब अभी तक जितने लोग जवाब दिए हैं विशिष्ट ऊष्मा के बारे में कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा विशिष्ट ऊष्मा किसका है, तो जल का है। तो सबसे ज्यादा विशिष्ट ऊष्मा किसका है, जल का है। पूछा है मोटर गाड़ी के इंजन को ठंडा करने के लिए जल को प्रयोग में क्यों लाया जाता है? क्योंकि मोटर गाड़ी के इंजन में अगर पानी डाल देंगे तो विशिष्ट ऊष्मा ज्यादा होने के कारण ज्यादा से ज्यादा ऊष्मा ले लेगी और इंजन तो है थोड़ा सा कूल हो जाएगा। जल की विशिष्ट ऊष्माधारिता उच्च होती है। चलिए चलिए आगे चलते हैं। पूछा है भोजन बनाने वाले बर्तनों की तली काली और खुरदरी क्यों बनाई जाती है? क्योंकि जो काला रंग होता है वो ज्यादा से ज्यादा ऊष्मा को अवशोषित करता है। तो भैया कल्लू काला बताइए क्या होने वाला है? तो यहां पर जो भी काला होता है वो क्यों होता है? क्योंकि काला उत्सर्जन क्षमता उच्च होती है, अवशोषण क्षमता कम होती है। गलत, काले और खुरदरे की अवशोषण क्षमता भी अधिक होती है। यहां पर सही जवाब आपका बी होगा। बी ऑप्शन नहीं दिया था मैंने, यहां बी लिखा है, देखिएगा ये बी ऑप्शन है, ठीक है, बी ऑप्शन होगा। चलिए पूछा है भैया अगले सवाल के तरफ चलते हैं। पूछा है निम्नलिखित में से किसकी ऊष्माधारिता अधिक है? तो ये तो जल है, ये तो आप बता चुके हैं। अगले सवाल पे नियत तापमान पर पदार्थ की अवस्था परिवर्तन हेतु आप जानते हैं जैसे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर बर्फ भी होता है और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर आपका जल भी होता है। तो यहां पर जो उष्मा होती है उसको गुप्त उष्मा कहते हैं और कहते हैं गलन की गुप्त उष्मा। ऐसे ही आपके वाष्पन की गुप्त उष्मा होती है। तो इसका सही जवाब गुप्त उष्मा यानी ऑप्शन नंबर सी, और सही जवाब दिए हैं भैया राहुल, शरद, और बिल्कुल यहाँ पे राहुल का ही जवाब सही है, सुनीता का सही है, कृतिका जी ने बी जवाब दिया, नहीं यहाँ पे सी होगा। और ये आज के सेशन का आखिरी, किसी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा किस पे निर्भर करेगी? तो विशिष्ट ऊष्मा जो होती है ऊष्मा की मात्रा पे, द्रव्यमान पे या तापमान पे। तो देखिएगा पदार्थ के द्रव्यमान पे यहां पर किस पर निर्भर करती है? तो आप जानते हैं जितना ज्यादा द्रव्यमान होगा उतना ज्यादा ऊष्मा देना पड़ेगा। तो यहां पर पदार्थ के द्रव्यमान पे, ठीक है, ए और बी दोनों एक ही ऑप्शन है। तो चलिए ये आप अभ्यास सीरीज सुपर सिलेक्शन क्वेश्चन की कल आ रही है शाम सात बजे, पूरी एनर्जी के साथ तैयार रहिएगा, ठीक है, ro aro के लिए। और याद रखिएगा कल कुछ भी बेहतर, कुछ बेहतर होगा, शानदार होगा, शाम सात बजे पूरी एनर्जी के साथ तैयार रहिएगा। आखिरकार ये क्या है इसका इंतजार करिए। ro aro के लिए यकीन बैच इस बात का भरोसा दिलाता है कि यह बैच आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह से सक्षम है, जो आपको सक्षम और सबल बनाता है, मजबूत बनाता है। रिवीजन करते रहिएगा। इसी बैच के प्रैक्टिस सेशन के साथ हम लोग आज जुड़े थे। पेड बैच में अगर जुड़ना चाहते हैं तो MD classes official एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए, नाम नंबर रजिस्टर कीजिए और जाकर डायरेक्ट आप <coughs> जो भी बैच लेना चाहते हैं उसे जुड़ सकते हैं। आज की क्लास कैसी लगी? उम्मीद है आपको बहुत प्यारी लगी होगी, बहुत अच्छी लगी होगी। आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद, बहुत सारा प्यार। यूपी संगम के प्लेटफॉर्म से जुड़ना चाहते हो तो direct UP Sangam by MD classes search कीजिए या ये क्यूआर कोड स्कैन कीजिए, डायरेक्ट आप यूपी संगम के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे। यहां पर अगर आप मेरे अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो अभिषेक सर एमडी क्लासेस से जुड़ सकते हैं, ठीक ना। चलिए, तो इसकी इसी सेशन इसी के साथ ये सेशन समाप्त होता है। और कहते हैं जब आग लगी हो सीने में तभी मजा है जीने में। अगर आपके दिल में आग लगी है समीक्षा अधिकारी के लिए तो उस आग को जलाइए, उसको और अपने आप को तपाइए उस आग में। आपके आंखें और आपके दिमाग में जब केवल समीक्षा अधिकारी की नौकरी बस जाएगी तब आपकी भूख बढ़ेगी, पढ़ने की क्षमता बढ़ेगी, रिवीजन करने की क्षमता बढ़ेगी और हर जगह से आपकी एकाग्रता पढ़ाई के तरफ ज्यादा होगी और उस हिसाब से आप अपने लक्ष्य को पाएंगे। कहते हैं कि <clears throat> करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते, याद है ना, सिल पर पड़त निशान। और याद रखिएगा, अगर आपके मंसूबे मंसूबे जितने भी मजबूत होंगे ना, उतना ही तेज प्रहार आपका होगा और आपको कोई गिनती में कम नहीं आंकेगा। हमेशा याद रखिएगा, आप दूसरों को कम मत आंकिएगा और अपनी भूमिका को प्रबल बनाइए, रिवीजन कीजिए। लेट नहीं हुआ है, देर नहीं हुआ है। अगर कोई कहता है कि भैया बहुत लेट हो गया, जब जागो तभी सवेरा, आप जग चुके हैं तो बिल्कुल योद्धा की तरह आगे बढ़िए। जय हिंद, कल मिलेंगे इसी समय पे।